नमस्कार, मैं हूं Aunindyo Chakravarty और आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब। पांच ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी का ख्वाब दिखाने वाली मोदी सरकार अब खुद मान रही है कि इस साल हमारी आर्थिक विकास दर सिर्फ पाँच प्रतिशत होगी, जो कि 11 सालों में सबसे कम है। 11 सालों में सबसे कम। इतना बुरा हाल देश का 2008-9 में हुआ था, जब पूरी दुनिया भयानक आर्थिक मंदी के चपेट में आ गई थी। इस वक्त दुनिया के बाकी देशों का हाल उतना बुरा नहीं है जितना इंडिया का है, और इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। GDP का मतलब क्या होता है? किसी एक साल में देश में खेती में, कारखानों में और जितने भी सर्विसेज है उनका कुल उत्पादन कितना हुआ है। अब हमारे जैसे देश जहां अभी भी बहुत सारे लोग गरीब हैं, वहां हर साल GDP 8 से 10 प्रतिशत बढ़ने की ज़रूरत है ताकि देश का अधिकतर लोगों की आय बढ़ सके। चीन में 80 के दशक से हर साल GDP 10 प्रतिशत से ज़्यादा बढ़ता रहा है, जिसके कारण आज चीन हमसे बहुत आगे निकल गया है और अब अर्थशास्त्री कहते हैं कि भारत को भी यही करना है। लेकिन अब सरकार के अपने आंकड़े कहते हैं कि 2019-20 में भारत की GDP सिर्फ 5 प्रतिशत बढ़ेगी। सरकार इसको नापती कैसे है? GDP कैसे नापा जाता है? देश में जितने भी चीज़ों और सेवाओं यानी कि गुड्स एंड सर्विसेज का खरीद फरोख्त होता, हो रहा है, उनका कुल दाम जोड़कर आज के दामों में GDP नापा जाता है। इसको कहते हैं नॉमिनल GDP. याद रखिएगा, नॉमिनल GDP यानी कि आज के दामों में GDP. लेकिन आज के दामों में कुल आय को देखने से कभी-कभी हम धोखा भी खा सकते हैं। इसका एक उदाहरण देता हूं। सोचिए किसी किसान ने एक साल में 100 क्विंटल अनाज उगाया हो और हर क्विंटल पर उसे मार्केट में 100 रुपए मिला हो, यानी कि उसके कुल आय कितना हुआ? दस हजार रुपए। अगले साल अनाज का उत्पादन गिरकर 80 क्विंटल हो गया हो, लेकिन प्रति क्विंटल मार्केट में अब दाम मिल रहा है 130 रुपए। अब अगले साल के दामों में कुल आय हुआ 80 गुना 130 यानी कि दस हजार चार सौ रुपए। अब सिर्फ पैसों में देखा जाए तो किसान की आय 4% बढ़ी है, लेकिन अगर उत्पादन देखा जाए तो 100 से 80 पे उतर आया है, यानी 20% घटी है। इसी तरह कभी-कभी अगर महंगाई तेजी से बढ़े तो कुल उत्पादन कम होने पर भी आज के दामों में यानी कि नॉमिनल GDP बढ़ सकती है।
इसीलिए आज के दामों में GDP नापने के बाद उससे महंगाई दर को माइनस किया जाता है, हटाया जाता है। इसी से निकलता है असल यानी रियल GDP, असल उत्पादन। और जब अर्थशास्त्री या नेता GDP ग्रोथ की बात करते हैं तो यही असल उत्पादन की बढ़ने की बात करते हैं। सरकार का कहना है इस साल असल GDP पाँच प्रतिशत बढ़ेगा, ये मैंने आपको पहले भी कहा है, ये एक एस्टिमेट है, अनुमान है आ, आने वाले दिनों का। और आज के दामों में यानी नॉमिनल GDP साढ़े सात प्रतिशत बढ़ेगी। पाँच प्रतिशत तो बुरा ही है जब दस प्रतिशत की बात की जा रही है, लेकिन ये साढ़े सात प्रतिशत नॉमिनल GDP ग्रोथ और भी डरावना है। ये चवालीस सालों में सबसे कम है, चवालीस सालों में। आप कहेंगे कि अभी तक मैं आपको कह रहा था, समझा रहा था कि आज के दामों में GDP को देखने से हम भ्रमित हो सकते हैं, वो सही है, लेकिन ये भ्रम भी अर्थव्यवस्था के लिए बहुत ज़रूरी है। उसको भी अपने लाइफ से जोड़कर सोचिए। अगर आपकी सैलरी पचास हज़ार रुपये है और अगले साल आपको अच्छा इंक्रीमेंट मिला हो और आपकी सैलरी बढ़कर पचपन हज़ार हो गया हो, यानी कि दस प्रतिशत बढ़त, आप खुश होंगे, है ना? दूसरे तरफ अगर आपकी इंक्रीमेंट सिर्फ दो प्रतिशत हुई, यानी सैलरी पचास हज़ार से बढ़कर इक्यावन हज़ार पर गई हो, तो आप दुखी होंगे। लेकिन हो सकता है जिस साल आपकी सैलरी दस प्रतिशत बढ़ी है उस साल महंगाई दर पंद्रह प्रतिशत है, यानी आपका खर्चा आमदनी से ज्यादा बड़ा हो। और दूसरी तरफ जब आपकी इंक्रीमेंट सिर्फ दो प्रतिशत हुई हो, महंगाई दर सिर्फ एक प्रतिशत हो, यानी आपका खर्च आमदनी से कम बड़ा हो, फिर भी दस प्रतिशत इंक्रीमेंट आपको ज्यादा लगेगा और दो परसेंट इंक्रीमेंट आपको कम लगेगा। इसको हम भ्रम कह सकते हैं, लेकिन इसका असर असली है। ज़्यादा इंक्रीमेंट हो तो आपको लगेगा आप ज़्यादा चीज़ें खरीद सकते हैं, स्टॉक मार्केट में पैसा लगा सकते हैं, और कम इंक्रीमेंट होगा तो उसका बिल्कुल उल्टा असर होगा। आप कुछ भी खरीदने से पहले दो बार सोचेंगे। याद रखिए, हमारे उदाहरण में आपकी असल आय, आय यानी महंगाई दर की तुलना में दो परसेंट इंक्रीमेंट वाले साल में ज़्यादा हुई और दस परसेंट इंक्रीमेंट वाले साल में कम। लेकिन इस भ्रम को काट कर आगे निकलना बहुत मुश्किल है। इसी तरह जब आज के दामों में लोगों की और व्यापारियों की आय कम बढ़ती है तो वो चीज़ें खरीदने से और बिजनेस में निवेश करने से कतराते हैं। नॉमिनल GDP कम बढ़ने से एक और प्रॉब्लम सामने आता है। आप जानते होंगे कि हर साल सरकार की जितनी आय होती है उससे ज़्यादा सरकार खर्च करती है, और आय और खर्च के इस अंतर को फिस्कल डेफिसिट यानी राजकोषीय घाटा कहा जाता है। अब थोड़ा सा ध्यान लगा के सुनिए क्योंकि इसमें थोड़े बहुत कैलकुलेशन है। राजकोषीय घा, कोषीय घाटा जो होता है, फिस्कल डेफिसिट होता है, वो एक फिक्स्ड अमाउंट होता है और उसको आज के दामों में यानी नॉमिनल GDP के तुलना में नापा जाता है। इस साल मोदी सरकार ने सोचा था कि नॉमिनल GDP 12 प्रतिशत बढ़ेगी और उनका कुल राजकोषीय घाटा जो कि आय माइनस खर्च लगभग सात लाख करोड़ रुपए होंगे। नॉमिनल GDP अगर 12 परसेंट बढ़े तो राजकोषीय घाटा अंत तक जाकर तीन दशमलव तीन प्रतिशत होगा। लेकिन इतना ही सात लाख करोड़ रुपए अगर खर्च किया जाए और नॉमिनल GDP सिर्फ साढ़े सात प्रतिशत बढ़े तो वही सात लाख करोड़ बन जाएगा तीन दशमलव चार चार प्रतिशत, यानी कि राजकोषीय घाटा का जो टारगेट है, लक्ष्य है, वो पार किया जाएगा एक पैसा बिना एक्स्ट्रा खर्च किए हुए। ऊपर से मोदी सरकार को अभी मुश्किल लग रहा है कि जो टारगेट यानी कि लक्ष्य उन्होंने टैक्स का रखा है वो भी लगभग नहीं वो मीट कर पा रही है। इसी से सरकार अपना खर्च कम करने की कोशिश कर रही है और इसका असर अर्थव्यवस्था के लिए घातक हो सकता है। इसका सबसे बड़ा कारण क्या है कि इस साल के पहले छह महीनों में यानी कि अप्रैल से सितंबर के बीच जितना भी GDP में बढ़त हुआ है बहुत कम, सिर्फ चार दशमलव आठ प्रतिशत, वो सरकारी खर्च के कारण हुआ है। सरकारी खर्च एकमात्र चीज था जो दस प्रतिशत से ज्यादा बढ़ा है। अगर हम सरकारी खर्च हटा दे तो यही चार दशमलव आठ प्रतिशत घटकर तीन दशमलव आठ प्रतिशत हो जाता है। और अब सरकार खर्च कम कर रही है, इसका मतलब ये जो पाँच प्रतिशत GDP ग्रोथ की बात चल रही है ना, वो भी बहुत मुश्किल नजर आ रहा है। यानी अच्छे दिन नहीं आने वाले।